नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, आज की वीडियो होने वाली है CLASS12 के PAINTING FINE ARTS subject के स्टूडेंट्स के लिए। और दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे आप लोगों के चैप्टर नंबर 13 समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों की मूर्तियाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और उसके आंसर्स। तो आपका सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पर, मूर्ति निर्माण के लिए एक कलाकार किस प्रकार के माध्यमों का चुनाव करता है? तो मूर्ति निर्माण के लिए कलाकार अपनी पसंद के अनुसार माध्यमों का चुनाव कर सकता है और वो माध्यम बेटा हो सकते हैं पत्थर, धातु, लकड़ी, मोम, मिट्टी इत्यादि। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, श्रम की विजय नामक मूर्ति में मूर्तिकार ने किन बिंदुओं पर ध्यान केंद्रित किया है? तो बेटा, श्रम की विजय मूर्ति शिल्प उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में मद्रास के समुद्र तट पर कांस्य व सीमेंट के संयोजन से devi_prashadrouchoudhry जी ने बनाई थी। इसकी एक प्रतिकृति नई दिल्ली के राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय जयपुर हाउस के मुख्य द्वार पर भी स्थापित की गई है। मूर्तिकारों ने इस मूर्ति में श्रमिकों के श्रम को विजय के रूप में दिखाया है। समूह में कार्यरत चार श्रमिकों को अलग-अलग मुद्राओं में एक विशाल चट्टान को लकड़ी की बल्लियों की सहायता से हटाने का प्रयास करते हुए दिखाया गया है। परिणाम स्वरूप मूर्तिकार ने श्रमिकों की मांसपेशियों पर पड़ने वाले प्रभाव को उनकी संपूर्ण शारीरिक संरचना के साथ खूबसूरती से प्रकट किया है। इसके लिए उसने उनके शरीर को वस्त्र विहीन बनाया है। सिर्फ उनके कमर के नीचे छोटी लुंगी और सिर को कपड़े से ढका हुआ चित्रित किया है। अतः ये श्रमिक अपने कार्य को सफलतापूर्वक पूर्वक करने में सफल होते हैं और यही वाला जो क्षण है मूर्ति की मूल भावना यानी कि श्रम की विजय को दिखाता है। नेक्स्ट है बेटा आपका क्वेश्चन नंबर 3, गणेश की मूर्ति में क्या अलग है? तो पीवी जानकी राव ने 1970 से 80 के मध्य ऑक्सीकृत तांबे, टीन व तारों के माध्यम से छह भुजाओं वाले नृत्यरत गणेश को आधुनिक रूप में चित्रित किया। इस मूर्ति में गणेश जी को दो हाथों से वीणा वादन करते हुए दिखाया गया है, जबकि शेष चार हाथों में परंपरागत देव रूप की भांति शंख, चक्र, गदा व पद्म को धारण किया हुआ है। मूर्ति में आकार की सुघड़ता, निरंतरता, विविधता तथा तारों की सहायता से उत्कृष्ट अलंकरण व दक्षिण भारत की लोक कलाओं को पुनर्जीवित करने का प्रयास मूर्तिकार ने यहाँ पर किया है। इस मूर्ति में गतिशीलता के भाव को प्रकट करके इसे अन्य पारंपरिक मूर्तियों से अलग आधुनिकता का वैशिष्ट्य प्रदान किया गया है।
बेटा इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है आपका, अनसुनी चीखें मूर्ति से क्या प्रदर्शित करने की कोशिश की गई है? तो बेटा अनसुनी चीखें जो मूर्ति शिल्प है वो उन्नीस सौ अट्ठावन में अमरनाथ सहगल ने कांस्य धातु से बनाया है। इस मूर्ति शिल्प में एक ही परिवार के तीन सदस्यों, माँ व बच्चे को दिखाया गया है और क्या दिखाया है? दरिद्रता तथा उससे उत्पन्न गहरी वेदना को। लंबी आकृतियां बनाई गई हैं, उनके खोखले पिच के गाल बनाए गए हैं, विकृत चेहरे बनाए गए हैं और आकाश की ओर उठे हुए उनके हाथ ऐसा कह रहे हैं कि हे ईश्वर, इस धरा पर तो हमारी कोई सुनने वाला है ही नहीं, यहाँ शोषण है, अन्याय है, भ्रष्टाचार है, जिसके हम शिकार हैं। अब आप ही हैं जिनके भरोसे हमारा अस्तित्व है। ऐसा कब तक चलेगा? मूर्ति के विकृत चेहरे समाज में विकृत रूप, समाज के विकृत रूप और उसमें व्यक्त व्याप्त बुराइयों को दिखाते हैं। तो बेटा ये था आपका चैप्टर नंबर थर्टीन, जो लास्ट चैप्टर है आपका, उसका solution. ये चार क्वेश्चन और चार ही मूर्ति शिल्प बेटा आपके इस चैप्टर से आपके सेकंड टर्म एग्जाम में आने वाले हैं। और जो एक मूर्ति शिल्प इसमें रह गया है चतुर्मुखी, वो अब आपके सिलेबस में नहीं है। तो बेटा आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। तो प्लीज़ बेटा मेरी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि मॉडल टेस्ट पेपर और प्रैक्टिस पेपर आप तक पहुँचते रहें।